ॐ नमः शिवाय।
इस वीडियो में हम इस व्रत की तीन कथा को सुनने वाले हैं, तो चलिए पहली कथा को सुनना प्रारंभ करते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार एक गरुड़ और एक मादा लोमड़ी दोनों नर्मदा नदी के पास जंगल में रहते थे। दोनों ने कुछ महिलाओं को पूजा करते देखा और उपवास करते देखा और खुद भी इस व्रत को करने की कामना की। उनके उपवास के दौरान लोमड़ी भूख के कारण बेहोश हो गई और चुपके से भोजन कर लिया। दूसरी ओर चील ने पूरे समर्पण के साथ इस व्रत को किया और इस व्रत के हर एक नियम का पालन किया। परिणाम स्वरूप लोमड़ी से पैदा हुए सभी बच्चे जन्म के कुछ दिन बाद ही खत्म हो जाते थे और चील की संतान लंबी आयु के लिए धन्य हो गई। इस कथा से हमें यह सीख मिलती है कि किसी भी व्रत के नियम कानून जो होते हैं उसे पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ हमें करना चाहिए। इस व्रत की दूसरी कथा को सुनते हैं। इस कथा के अनुसार जीमूतवाहन गंधर्व के बुद्धिमान और तेजस्वी राजा थे। जीमूतवाहन शासक बनने से संतुष्ट नहीं थे और परिणाम स्वरूप उन्होंने अपने भाइयों को अपने राज्य की सभी जिम्मेदारियां दी और अपने पिता की सेवा के लिए जंगल में चले गए। एक दिन जंगल में भटकते हुए उन्हें एक बुढ़िया विलाप करती हुई मिलती है। उन्होंने बुढ़िया से रोने का कारण पूछा। इस पर उसने बताया कि वह सांप यानी कि नागवंश के परिवार से है और उसका एक ही बेटा है। एक शपथ के रूप में हर दिन एक सांप पक्षीराज गरुड़ को चढ़ाया जाता है और उस दिन उसके बेटे का नंबर था। उसकी समस्या सुनने के बाद जीमूतवाहन ने उन्हें आश्वासन दिया कि वह उनके बेटे को जीवित वापस देकर आएंगे। तब वह खुद गरुड़ का चारा बनने का विचार कर चट्टान पर लेट गए। तब गरुड़ आता है और अपनी उंगलियों से लाल कपड़े से ढके हुए जीमूतवाहन को पकड़कर चट्टान पर चढ़ जाता है। उसे हैरानी होती है कि जिसे उसने पकड़ा है वह कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं दे रहा है। तब वह जीमूतवाहन से उनके बारे में पूछता है। तब गरुड़ जीमूतवाहन की वीरता और परोपकार से प्रसन्न होकर सांपों से कोई और बलिदान नहीं लेने का वादा करता है। मान्यता है कि तभी से ही संतान की लंबी उम्र और कल्याण के लिए जितिया व्रत मनाया जाता है। आइए अब इस व्रत की तीसरी कथा को सुनते हैं। आप बाद में भूल जाएंगे, इसलिए मैं अभी याद दिला दूं। अगर इस तरह की पूजा पाठ व्रत त्यौहार से जुड़ी हुई वीडियो आपको चाहिए तो रोज़ाना ऐसी एक वीडियो इस चैनल पर ज़रूर ही आती है, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो और मेरी मेहनत थोड़ी भी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो बनाने में वाकई बहुत मेहनत लगती है।
चलिए अब तीसरी कथा को सुनना प्रारंभ करते हैं। जितिया व्रत की कथा महाभारत काल की घटना से जुड़ी है। कथाओं के अनुसार महाभारत युद्ध में अपने पिता गुरु द्रोणाचार्य की मृत्यु का बदला लेने की भावना से अश्वत्थामा पांडवों के शिविर में घुस गया। शिविर के अंदर पांच लोग को सोया पाए अश्वत्थामा ने उन्हें पांडव समझकर मार दिया, परंतु वे द्रौपदी की पांच संतानें मारी गईं। उसके उपरांत अर्जुन ने अश्वत्थामा को बंदी बनाकर उसकी दिव्य मणि उसके माथे से निकाल ली। अश्वत्थामा ने फिर से बदला लेने के लिए अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे को मारने का प्रयास किया और उसने ब्रह्मास्त्र से उत्तरा के गर्भ को नष्ट कर दिया। तब भगवान श्री कृष्ण ने उत्तरा की अजन्मी संतान को फिर से जीवित कर दिया। गर्भ में मरने के बाद जीवित होने के कारण उस बच्चे को जीवित पुत्रिका के नाम से भी जाना जाता है। तब उस समय से ही संतान की लंबी उम्र के लिए जितिया व्रत रखा जाने लगा। आशा करती हूँ इन तीनों कथा को सुनकर आपको जरूर ही कुछ जानने और सीखने को मिला होगा। ऐसे ही पूजा पाठ व्रत त्योहार से जुड़ी जानकारी और कथाओं के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर बिल्कुल सही और सटीक शुभ मुहूर्त और सभी व्रत कथाओं की जानकारियाँ आपको मिलती हैं। वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती समय निकाला, इसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।